नमस्कार, आज के वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं RAM Plus फीचर के बारे में। भैया RAM Plus फीचर क्या है? रैम को बढ़ा देता है, मतलब सिंपल है। अगर हमारे फ़ोन में छः जी बी रैम दी गई है और RAM Plus फीचर से उसमें अगर हमको ऑप्शन दिया है चार जी बी बढ़ाने का या दो जी बी बढ़ाने का, तो हम आठ जी बी या दस जी बी कर सकते हैं छः जी बी से, तो हमारा फ़ोन तो भैया दस जी बी का हो जाएगा। भाई कहने को कह लो, बट ऐसा नहीं होता है। ये सिर्फ गिमिक है एक तरीके का। मेरी समझ में तो ये एक स्ट्रैटेजी है मार्केट में अपने मोबाइल फ़ोन्स को बेचने की। बहुत ज़्यादा टेक्निकलिटीज़ और डिटेल्स में घुस करके एकदम मैं आप लोग को समझाने बैठूंगा ना तो कंफ्यूज हो जाओगे। बहुत आसानी से समझाता हूँ। दो चीज़ें हमारे पास, एक है रैम और एक है इंटरनल स्टोरेज। तो जो रैम है, जो रैम होती है उसके अंदर हमारी सारी एप्लीकेशंस ना ऐसे पीछे एक के बाद एक के बाद जब हम खोलते हैं ऐसे में दिखती हैं, बट रैम में एक्चुअली दिखती नहीं है, फ़ोन में दिखती है। तो होता क्या है कि वो सारी एप्लीकेशंस बैकग्राउंड में ओपन रहती हैं और जो RAM Plus फीचर होता है वो क्या करता है कि अगर बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस खोल दी हमने, मतलब हमने पंद्रह सोलह एप्लीकेशंस खोल दी, उसमें दो चार एप्लीकेशंस जो कि रिफ्रेश नहीं होती हैं, जैसे कि हो गया कैलकुलेटर हो गया या फिर कोई नोट्स की एप्लीकेशन हो गई जहाँ पर कि आप अपने नोट्स वगैरह बनाते हो, गूगल कीप हो गया जैसे कि उसका नाम। तो इस तरीके की एप्लीकेशंस को वो क्या करेगा, वो उठा करके हार्ड ड्राइव में स्टोर कर देगा। तो हार्ड ड्राइव में एक स्पेस क्रिएट कर देगा, वो चार जी बी या दो जी बी जो भी आपने उसमें सेलेक्ट की होगी, तो उतनी स्पेस में वो वो सारी एप्लीकेशंस डालता रहेगा। तो वहाँ पर रैम बढ़ नहीं गई है कि भाई अगर हम सोचें कि हमारी रैम बढ़ गई और हम गेम खेलेंगे तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी, या हम वीडियो एडिटिंग जैसे या फिर कोई और फोटो एडिटिंग जैसे बड़े हैवी काम करेंगे तो हमारी स्पीड बढ़ जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होगा। तो रैम कितना जीबी है, जैसे मान लीजिए छः जीबी है और डी डी आर फाइव लिखा हुआ है, तो वो बहुत फास्ट रैम है और छः G B more than sufficient हो जाती है ज़्यादातर एप्लीकेशंस के लिए। बहुत ज़्यादा हैवी गेमिंग वगैरह अगर आप करते हो तो फिर आठ जी बी रैम वाला फ़ोन ही लो और देखो कि डी डी आर फाइव हो तो बेहतर है, डी डी आर फोर भी बहुत फास्ट होती है। फिर अब आ जाते हैं हार्ड ड्राइव, जो इंटरनल स्टोरेज होता है, जैसे फ़ोन पे भी इंटरनल, जो लोग कंप्यूटर से जुड़े होंगे उन लोग को तो पता ही होगा कि भाई जो हार्ड ड्राइव होती है उसकी एक लाइफ स्पैन होता है, मतलब एक उसकी उम्र होती है कि भाई वो कितने दिन चल सकती है, और वो किस पे निर्भर करता है, हम कितना उस पर राइट करते हैं और कितना उस पर रीड करते हैं। तो रीड राइट एक लिमिट होती है कि हाँ भाई इस, इतना ज़्यादा रीड राइट रीड राइट कर सकते हैं, उसके बाद ख़त्म। जैसे कि अगर हम एक कॉपी खरीद के लाते हैं ना, रजिस्टर लेके आए, उस पर हमने नोट्स बनाने शुरू किए अपना पेन से लेके खटखट खटखट खट, एक टाइम आता है कि रजिस्टर भर जाता है और ख़त्म हो जाता है। सेम वैसे ही यहाँ पर जो इंटरनल स्टोरेज होता है उसकी भी एक उम्र होती है, और जितना ज़्यादा रीड राइट उसका जो यूज़ होगा उसकी वजह से उसकी उम्र कम हो जाएगी। इंटरनल स्टोरेज की उतनी स्पीड नहीं होती जितनी कि रैम की होती है। तो इंटरनल स्टोरेज की तो स्पीड वैसे ही कम हो गई, अब जब हम उसको अपनी रैम के साथ ऐड कर दे रहे हैं तो उससे कुछ एडिशन हमको मिल नहीं रहा है, तो वहाँ पर कोई स्पीड का इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा। तो इतना जो लोग सोच रहे हैं ना कि हमारा फ़ोन की मेमोरी बहुत बढ़ गई और हमारी स्पीड बहुत बढ़ गई, अब गेमिंग परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो गई, वो सिर्फ इल्यूज़न है, भ्रम है, वो एक्चुअली नहीं हो रहा है। तो हमें करना क्या चाहिए फिर भैया, अब दिया है फीचर तो यूज़ करना है, तो यूज़ करना है ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर आप तेरह चौदह पंद्रह application at a time use कर रहे हो, हैवी हैवी और कुछ छोटी एप्लीकेशन, तब भैया चलो ठीक है आप उसे ऑन कर सकते हो। तो पहले के फ़ोन में तो ये सब आता ही नहीं था ना। पहले के टाइम में अगर आप फ़ोन देखो, जो आज से और कुछ साल पहले की बात अगर हम करें, तो वहाँ पर इस तरीके के फ़ोन ही नहीं आता जिनमें कि किसी भी तरीके का रैम पे कुछ एडिशन कर लो भाई, अलग से कोई खोल के रैम लगा दे, ऐसा भी नहीं होता है फ़ोन में तो, जैसे कंप्यूटर में होता है, ना ही हमारी कोई हार्ड ड्राइव खोल के चेंज हो सकती है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें तो हो नहीं सकती। तो वो एक गिमिक है, उसको गिमिक को ज़्यादा उस पर फोकस करने की ज़रूरत है नहीं हमको। तो अब हमें करना क्या चाहिए? अगर हमारे फ़ोन में यह फीचर दिया गया है कि इसको हम ऑफ़ कर सकते हैं तो ऑफ़ कर दो, सीधा सीधा इसको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। मेरी रिकमेंडेशन यही है। बाकी जिसे जो जैसा करना है वो कर सकता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जो टेक्निकली बैकग्राउंड जो मेरा है, जहाँ से मुझे ये चीज़ पता है कि भैया हाँ ये हमारी इंटरनल स्टोरेज को अफेक्ट कर सकती है चीज़, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं प्रेफर यही करता हूँ कि ये ऑफ ही रहे। अब जैसे मेरे पास Samsung Galaxy S twenty F E five G phone है ये, तो अब इसमें क्या था कि भैया जब मैंने ये लिया था तब इसमें रैम को, जो इसमें RAM plus का जो फीचर है उसे ऑफ करने का ऑप्शन था ही नहीं। या तो दो जी बी लो या चार जी बी लो, लेके रखो। अब चाहे दो जी बी लो चार जी बी लो, बात तो वही है घुमा फिरा करके जो मैंने आपको बताई। वो सिर्फ इसकी जो रीड राइट की वजह से इसकी जो उम्र है वो कम कर रहा और कुछ नहीं कर रहा। तो भैया तब से तो मैं परेशान था कि भैया अभी ये ऑफ करने का फीचर नहीं है, क्या करूँ। और मैं बहुत ज़्यादा टेक्निकली उसके अंदर जा कर के वो रूट वूट और वो सब फालतू की चीज़ें मैं करना नहीं चाहता था, तो मैं वेट कर रहा था कि क्या हो। तो अब ये भैया यू आई फाइव जो नया आ गया है सैमसंग का, उसमें ये फीचर दे दिया है कि इसे हम ऑफ़ कर सकते हैं। भैया मैं तो बहुत खुश हूँ। <laughs> मैंने सबसे पहला काम इसे ऑफ़ कर दिया। चलिए मैं आप लोगों को भी प्रैक्टिकल करके बताता हूँ कि कैसे इसे ऑफ़ कर सकते हैं। तो RAM plus में जाने के लिए करना क्या होगा, सेटिंग्स में आते हैं। सेटिंग्स में आने के बाद फटाफट सर्च करते हैं रैम, आर ए एम रैम, तो ram plus दिखा देगा। मैं ram plus में हम जाएंगे तो यहाँ पर ये दिखा दे रहा है कि ram plus यहाँ पर लिखा हुआ है। तो बाई डिफ़ॉल्ट ये अभी दो जी बी पे सेलेक्टेड है। तो अब ram plus ऑन है, आप चाहो चार जी बी, छः जी बी, आठ जी बी, जो कि मेरी समझ में तो ना दो जी बी होना चाहिए, ना आठ जी बी होना चाहिए, ना चार ना छः। मैं तो इसको सीधा सीधा यहाँ पे कर रहा हूँ ऑफ। तो अब ये यहाँ पे कहता है कि to turn off RAM plus your phone need to restart. तो भैया कर दो रीस्टार्ट, कोनो दिक्कत नहीं है। तो चलिए वापस से चेक कर लेते हैं, रैम सर्च कर लेते हैं वापस से। आ गया ram plus में। ram plus हमारी यहाँ पे अब ऑफ शो कर रहा है। देखिए ये बाई अब जो है यहाँ पे सब ऑफ हो गए। तो अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है, कंपनी ने खुद ने लिखा है कि RAM plus uses your phone storage space to provide virtual memory, choose more virtual memory to allow more apps to stay open in the background. तो अब इससे वही मतलब ना जो मैंने बताया था कि भैया अगर बहुत ज़्यादा एप्लीकेशंस खुली हो तो वो आपकी जो है वो यहाँ पर डाल देगा वर्चुअल मेमोरी में। और ये वर्चुअल जो भी चीज़ होती है वो वर्चुअल वर्चुअल ही होती है, ना ही अगर हम ऑडियो की बात करें तो जहाँ मैं ऑडियो सिस्टम्स के बारे में बताता हूँ वहाँ पर डॉल्बी एटमॉस बहुत सारी साउंड बार्स वगैरह में दिया गया होता है, लेकिन वो सब वर्चुअल होता है। तो वो वर्चुअल कभी भी रियल के आसपास भी नहीं होता है, वो सिर्फ आभास होता है, बस इमेजिनरी चीज़ होती है, वो उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती जितनी कि एक्चुअली होनी चाहिए। तो अगर आपको रैम ज़्यादा चाहिए तो करना क्या था, तब हमको अगर आप, आपके पास ऑप्शन है छः जी बी या आठ जी बी, तो आपको अगर रैम ज़्यादा चाहिए तो आप आठ जी बी वाला फ़ोन खरीदो, बजाय कि इस तरह से रैम बढ़ा लेंगे ये सोच करके फ़ोन खरीदो। तो अब यहाँ पर दो जी बी स्पेस मेरे को मिल गई ना, तो अब मैं अगर कोई वीडियो बना रहा हूँ या कुछ बना रहा हूँ तो जहाँ वो मान लीजिए उदाहरण के लिए दस घंटे की रिकॉर्डिंग होती, तो अब दो जी बी स्पेस ज़्यादा मिल गई तो कहो ग्यारह घंटे की रिकॉर्डिंग हो जाएगी, तो फ़ोन में मेरे पास स्पेस बढ़ गई। तो ये एक फ़ायदा हमको यहाँ से मिल जाता है। तो इससे सिर्फ फ़ायदा ही है, नुकसान तो कुछ है नहीं, मतलब इसको ऑफ करने में। तो ये बेटर है कि इसको ऑफ ही करके रखें। दोस्तों मैं बताने के लिए ज़रूर आपके तो मेरे फ़ोन में भैया दस जी बी रैम है, बहुत बढ़िया, क्या बात है। <laughs> बट एक्चुअली वो है तो वही छः जी बी प्लस चार जी बी या जितना भी बढ़ा सकते हो, वो कहने को तो तब भी आप कह सकते हो आपने ऑफ की हुई वो बात अलग है, बट अगर आपको किसी को रंगबाजी झाड़नी है तो बोल देना भैया देखो हमारे पास देखो रैम ऐड करने का फीचर है, देखो छः जी बी रैम तो फ़ोन में मिली ही मिली है और उसमें हम जो है कि चार जी बी ऐड कर देते हैं, ये देखो टक से दवाई ऐड हो गई, देखो भैया हमारा दस जी बी हो गया। <laughs> तो ठीक है, और सबका अपना अपना थॉट प्रोसेस है, कोई कुछ भी करना चाहे वो कर सकता है, इसमें कोई ऐसा कंपल्सन नहीं है कि आप ऐसा इसको ऑफ करो ही करो। और अब अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो भैया नीचे लगे लाइक के बटन को दबा देना, कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कर देना कि वीडियो कैसा लगा और किन बारे में आप जानकारी चाहते हो, किन टॉपिक्स के बारे में आप जानकारी चाहते हो, वो सब नीचे ज़रूर लिखना। मैं जल्द से जल्द उन पर वीडियोज़ लेके आने की कोशिश करूंगा। फिलहाल मैं आप लोग से आज्ञा लेता हूं, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अरे हाँ भैया, सब्सक्राइब करना मत भूलना अगर अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो। धन्यवाद।